Lalu Yadav is the superstar of Indian politics in nine twenty century. इस चालीस साल अनडिस्प्यूटेडली चलाना या तो भगवान विष्णु के बस की बात है या Lalu Yadav के बस की बात है। वक्त ने साथ नहीं दिया, नहीं तो प्रधानमंत्री बनते।
40 सालों तक सियासत पर कब्जा रखना और 40 सालों तक सत्ता को चलाना या तो भगवान विष्णु ही चला सकते हैं या ये कि राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव चला सकते हैं। सियासत की ऐसी ताकत Lalu Yadav में है या भगवान विष्णु में है, ये कह कौन रहा है आपको पता है? न तो आरजेडी का उससे संबंध है, न तेजस्वी यादव के साथ बैठते हैं, न Lalu Yadav के साथ उनकी कभी मुलाकात हुई, लेकिन वो एक बड़े शिक्षक हैं, अवध ओझा नाम है, सोशल मीडिया पर लोगों में काफी ज्यादा लोकप्रिय हैं और वो आईएएस और आईपीएस की तैयारी कराते हैं। इकरा एकेडमी के वो टीचर हैं और लगातार लोगों को मोटिवेशनल स्पीच दे करके वो सुर्खियां बटोरते हैं। लेकिन इस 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 वक्त जो सोशल मीडिया पर सबसे ज्यादा अवध ओझा की चर्चा है वो ये लालू प्रसाद यादव की राजनीतिक छवि, Lalu Yadav की जो राजनीतिक इच्छा शक्ति है उसको लेकर के उन्होंने एक बात कही है। उन्होंने ये कहा है कि या तो 40 साल तक बिहार की सत्ता को सलीके से चलाने का दम अगर किसी में है तो वो Lalu Yadav में है, या अगर राजनीति से हट करके भगवान के दृष्टिकोण से देखा जाए तो वो भगवान ही चला सकते हैं। Lalu Yadav की एक तरह से राजनीतिक जो सूझबूझ है, जो उन, जिस तरह से बिहार को उन्होंने चलाया है, या अब भी जो राजनीति में उनका अपना एक सियासी वर्चस्व है, जिस तरह से वो भारतीय जनता पार्टी या विपक्ष पर जिस तरह से वो हमला करते रहते हैं लालू प्रसाद यादव, उनको उनकी जो सियासी सूझबूझ है, जिस तरह से लोगों को उन्होंने इकट्ठा किया, लोगों को जुबान दी सियासी तौर पर, जो लोग एकदम बिल्कुल किनारे खड़े थे उनको लालू प्रसाद यादव ने अपने करीब ला करके बताया कि तुम भी विधायक बन सकते हो, तुम भी एमपी बन सकते हो और तुम भी मंत्रिमंडल संभाल सकते हो। इसी की सराहना करते हुए अवध ओझा ने कहा है कि लालू प्रसाद यादव यानी भगवान विष्णु इस तरह से कर सकते हैं, या जो भगवान जिनके अंदर क्वालिटी है कि लोगों को एक साथ संजो करके बिठा करके लोगों के साथ इंसाफ का मामला कर सकता है, वही सारी खूबी लालू प्रसाद यादव के साथ है। 40 साल तक Lalu Yadav ने बिहार को सलीके से संभाला है। तो अवध ओझा की Lalu Yadav की तारीफ, अवध ओझा की तो की तरफ से Lalu Yadav की ये जो तारीफ की गई है उसको लेकर के सोशल मीडिया पर अवध ओझा और Lalu Yadav की जो सियासी मजबूती है, जो क़यादत है, उसको लेकर बड़ी तारीफ हो रही है।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।